हाई आस्पिरिंस मुझे नहीं पता ये कैसे करते हैं शिशिर सर बट येस वो जिसको बोल देते हैं वो सिलेक्ट हो ही जाता है सानिय और मिर्जा की केस में सर ने पहले ही प्रेडिक्ट कर दिया था और साथ ही साथ उसके इंटर्व्यू और उसके प्रफॉर्मेंस की बेसिस पे सर ने अपना क्लेरिंस दिया था कि तुम मेरी तरफ से रेकमेंडेड हो और तुम रेकमेंड हो जाओगे अद दी एससबी और आप साथ मिर्जा से तो वाके फैही है देश की बेटी बन गई है पूरे देश भर में वो यूथ आइकन बन चुकी है और फाइनल उसने एंडिय जॉइन कर लिया और उसी तरीके से आज मैं जिस बेटी की बात करने वाली हूँ वो है खुशी कुमारी और खास बात यह है कि खुशी कुमारी के भी परसनल इंटर्व्यू कर दारान शिशर सर ने उसको भी रिकमेंडेट घोशित कर दिया था I don't know how sir does so but yes this is true और सबसे अच्छी बात यह है कि खुशी कुमारी दे अपने पहले प्रयास में यानि 12th appearing में रहते रहते अपने National Defense Academy के 1-5-5 course के लिए रिकमेंडेशन प्राप्त किया है है नब भैतुरीन बात यहाँ 12th कर लिया और वहाँ पे National Defense Academy के आप रंगरंट में होंगे कुछ दिनों के बात कि आप इसी तरीके से प्लान करना चाहते है और 12 इहर पास हुई अधर आप NDA पहुंचना चाहते है for more details please connect with us, thank you, Jai Hind